अच्छा जी, अब आज हम लोग टॉपिक स्टार्ट करेंगे जनरल forensic medicine का। सेकंड टॉपिक है thanatology. क्या समझ आता है इससे? आप बताओ, आप दोनों में से कोई। What is thanatology? कोई अंदाज़ा? Thanatology means, thanato means death, logy means study और साइंटिफिक स्टडी। अब बताओ यहाँ से, what is thanatology? ठीक है, स्टडी ऑफ डेथ और study of death, scientific study of death या स्टडी ऑफ डेथ, उसकी कॉजेज, ठीक है, उससे रिलेटेड फिनोमिनाज किस तरह हुई है, फिर चेंजेस जो उस टाइम पे हो रही हैं ड्यूरिंग डेथ, आफ्टर डेथ, और उनकी मेडिको लीगल सिग्निफिकेंस क्या है। अब इसको अगर आप इस तरह से अगर आप इसको आप इसको इस तरह से लिख दोगे तो ये एक पूरी डेफिनेशन बन जाती है। बेसिक तो यही है ना, स्टडी ऑफ डेथ, लेकिन उसके अंदर क्या देखना है आपने, ये चीज़ें देखनी है। उसके बाद डेफिनेशन क्या बनती है, it is irreversible loss of properties of the living matter या properties of the body person. तो आप इसको अगर एज ए डॉक्टर देखोगे तो आप क्या कहोगे इसके अंदर कि इरिवर्सिबल लॉस ऑफ what, वो तो हो गई ना। बॉडी में क्या देखोगे, irreversible loss of vital functions, body functions, ठीक है। एक डैमेज होगा, उससे दूसरा डैमेज होगा, उससे तीसरा, फिर ये विशियस साइकिल चलेगा। With passage of time as a process develop होती है डेथ, ठीक है। What is tripod of life? Tripod से क्या समझ आता है? नहीं, ये ट्राइपॉड पड़ा है, क्यों कहते हैं इसको ट्राइपॉड? तीन टांगे। तो tripod of life जो है बेसिकली वो किस चीज़ को कहा जाता है? The proper functioning of the three main functions of the body जो आपस में इंटीग्रेटेड हैं और एक साथ एज अ ट्राइपॉड काम कर रहे हैं, ठीक है। उसमें क्या क्या आ जाता है? Number one brain, number two heart, number three lungs, respiratory system, ठीक है। ये तीनों जो है सिग्नल आपस में, वैसे तो पूरी बॉडी लिंक है, लेकिन ये तीन सिस्टम जो है मेन है जो निज़ाम को चला रहे हैं, ठीक है। हार्ट पंप करेगा, ब्लड ब्रेन में जाएगा, फिर वापस आएगा, फिर रिसर्कुलेट होगा, बाकी ऑर्गन्स में जाएगा। तो बेसिक जो तीन ऑर्गन्स हैं ये वाले, ये tripod of life बनाते हैं। अगर एक भी डिस्टर्ब होगा इसमें से तो वो दूसरे को डिस्टर्ब करेगा, फिर तीसरे को डिस्टर्ब करेगा, और बाकी ऑर्गन्स विद प्रोसेस या with passage of time disturb होंगे और बॉडी फंक्शन जो है वो डीरेंज होने लग जाएंगे। तो tripod of life अगर आपको कोई पूछ ले तो proper functioning of three system of the body आपस में जो इंटीग्रेटेड है, और फिर उनके साथ बाकी बॉडी सिस्टम जो है वो इंटीग्रेटेड है। मेन थ्री जो है वो ये है।
एट्रिया मोर्टिस, इसकी डेफिनेशन पूछ रहे थे, what is atria mortis, कि अगर फ़र्ज़ करो आ, किसी को गन शॉट वूंड हुआ है हार्ट के अंदर तो क्या होगा? ब्लीडिंग। जब ब्लीडिंग होगी तो क्या होगा? Physiological biochemical changes, haemorrhagic shock, cardiovascular shock, तो वो एक कॉज बन गई ना उसकी, ठीक है। तो वो इसको कह देते हैं हम कि एक सिस्टम भी जो डैमेज होता है या अफेक्ट होता है, it is gateway entry to the death. तो इस तरह से इस इस कॉन्सेप्ट को कहते हैं एट्रिया मोर्टिस। फिर पूछ लिया जाता है stages of death. अब ये मैंने आप लोगों को वो करा रहा हूँ जो आपके लेवल पे चाहिए। फिर पूछते हैं बुक्स कौन सी आ, करनी है, कहाँ से करना है। अब ये बुक के अंदर आप देखोगे तो पाँच पाँच छः छः सफ़े दिए हुए हैं, आपको उतना ही चाहिए जो आपको बताया जाता है कि जिस तरह का क्वेश्चन आता है। Define thanatology, define death, what are the stages और टाइप्स ऑफ डेथ, फिर उनको कैसे आप डिफ्रेंशिएट करोगे, ठीक है, किस तरह से आप क्लासीफाई करोगे डेथ को एज अ डॉक्टर हॉस्पिटल के अंदर, किस तरह सर्टिफाई करोगे। कौन कौन सी स्टेजेस होती हैं डेथ की या टाइप्स होती हैं? दो तरह की, somatic death and molecular death. अब इससे क्या समझ आता है आपको? सोमैटिक डेथ से क्या समझ आता है? Physical apparent death, somatic death, ठीक है, जो हम लोग देखते हैं कि हॉस्पिटल में आप देखोगे डेड डेथ हुई है, आपने डिक्लेयर की है, वो एपरेंट डेथ जो आपको नज़र आ रही है it is somatic death. और मॉलिकुलर डेथ क्या होती है? With passage of time her organs की जो एक टाइम लिमिट होती है लाइव रहने की, विद पैसेज ऑफ टाइम वो मॉलिकुलर डेथ होती रहती है, सेलुलर डेथ इसको हम कहते हैं, ठीक है। ये इसका बेसिक डिफरेंस है। अब इसमें जो मैंने आपको शुरू में बताया था कि जो हम कहते हैं पर्सन is dead, लेकिन it is a process, इसको हम कहते हैं कि डेथ is a process. क्यों? डेथ के बाद उसकी मॉलिकुलर डेथ जो है वो हर ऑर्गन की डिफरेंट टाइम पे होती है। उसकी क्या सिग्निफिकेंस है? मॉलिकुलर डेथ की क्या सिग्निफिकेंस है?
टाइम ऑफ डेथ बता सकते हैं यानी।
यस, और बड़ी इंपॉर्टेंट है हम्म क्या वो भी है, लेकिन टाइम ऑफ डेथ हो गई। फिर organ transplantation, जिस तरह कुछ लोगों ने डोनेट किए होते हैं ऑर्गन्स, तो अगर हॉस्पिटल में एडमिट है, वो डिजीज़ है, तो उसका वो प्रॉपरली पहले सारा सिस्टमिक एग्जामिनेशन वगैरह हुआ होता है, फिर अगर उसने डोनेशन की हुई है, ठीक है, बहुत सारे लोगों ने की होती है, तो वो फिर उसको प्रोसेस में सपोर्ट के लिए मॉलिकुलर डेथ अगर पता है कि किस ऑर्गन की किस टाइम पे है, तो फिर हम उससे organ transplantation में जा सकते हैं, उस रेसिपिएंट जो है उतनी देर में अरेंज कर सकते हैं। organ transplantation में बहुत इसका इंपॉर्टेंट रोल है। फिर सर्टिफिकेशन ऑफ डेथ, जिस तरह इन्होंने बताया कि कब डेथ हुई है, कितना टाइम हो गया, ये चीज़ें। फिर पूछ लिया जाता है stages of death, somatic death, systemic death या क्लिनिकल डेथ, एपरेंट डेथ जो आप डिक्लेयर करते हो डेड बॉडी पे हॉस्पिटल के अंदर।
ये डायग्नोसिस कैसे होती है सोमैटिक डेथ की, कि तीन फंक्शंस मैंने अभी आपको बताए हैं, इनकी सिजेशन या इनकी इंटेग्रेशन अगर लॉस्ट हो जाएगी तो आप उसको डिक्लेयर कर सकते हो। Cessation of circulation, cessation of respiration, cessation of C N S functions. कैसे इनको आइडेंटिफाई करेंगे? सर्कुलेशन को आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि चल रही है कि नहीं चल रही? बेसिक क्या चाहिए, वाइटल्स, पल्स आ गई सबसे पहले आप ऐसे देखते हो, फिर ब्लड प्रेशर आ जाता है, फिर टेस्ट कौन सा करते हैं, ई सी जी कर लेते हैं, उस पर देख लेते हैं ई सी जी की वेव्स आ रही हैं किस तरह से आ रही हैं, ठीक है, चेंजेस हमें मिल जाती हैं। रेस्पिरेशन में जो हिस्ट्री अभी आप लोग ले रहे हो जाके, इंस्पेक्शन, पैल्पेशन, ऑस्कल्टेशन। ऑस्कल्टेशन में आपको चेस्ट साउंड भी मिल जाती हैं, एपेक्स साउंड भी मिल जाती है हार्ट की, ठीक है। फिर चेस्ट रेस्पिरेटरी मूवमेंट्स, जो एग्जामिनेशन आप कर शुरू किया जाके हॉस्पिटल में, रेस्पिरेटरी मूवमेंट्स कैसे आप चेक करते हो, हाथ रख के या उसको विजिबली नेकेड आई से देख के, ठीक है। फिर सी एन एस को कैसे हम एग्जामिन करते हैं, by checking the changes in eyes, उसके बाद रिफ्लेक्सेस, उसके बाद G C S Glasgow coma scale, उसका कॉन्शियस लेवल हम चेक करते हैं। तो ये सारी चीज़ें अगर नॉर्मल है तो पर्सन is alive, अगर इसमें कोई चीज़ हमें डेफिशिएंट लग रही है, नहीं सही काम कर रही, इसका मतलब कोई डैमेज चल रहा है, ठीक है। मॉलिकुलर डेथ अभी जो आपको बताया मैंने, occurs over the period of time. Signs of molecular death are, after death क्या होता है, changes in the eyes, changes in the skin, और आईज पे क्या चेंजेस आती हैं,
सर वो नॉन रिएक्टिव होती हैं।
हम्म
और सर वो डायलेटेड हो गई, नॉन रिएक्टिव होती हैं।
क्या चेंजेस आती हैं आईज पे,
डायलेशन कंस्ट्रक्शन जो
डायलेशन हो जाती है और रिफ्लेक्सेस नहीं मिलेंगी हमें, ठीक है। और स्किन पे क्या होती है, कलर चेंज, पैलर सी हो जाती है, पेल हो जाती है।
स्किन।
और मस्कुलर चेंजेस में रिफ्लेक्सेस डल हो जाती हैं या आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाती हैं। नर्वस टिश्यू जो है उसकी मॉलिकुलर डेथ की सबसे आपने सुना होगा ना कि ब्रेन को अगर तीन मिनट तक भी अगर ऑक्सीजन ना मिले तो वो एरिया डैमेज होने लग जाते हैं। तो ये मॉलिकुलर लेवल पे उसका हर सिस्टम का, हर ऑर्गन का एक अलग अलग टाइम है।